मैं रीजनल पार्टीज़ पर आना चाहता हूँ। रीजनल पार्टीज़ में inld, अभय चौटाला उनके बड़े लीडर, वो लगातार कहते हैं कि हमारे बिना कोई भी पार्टी अब की बार सरकार नहीं बना पाएगी और त्रिशंकु स्थिति यहाँ पर रहेगी और हम सत्ता में होंगे।
देखिए भाई, हर आदमी अपना जुगाड़ तुगाड़ लगा के सोता है, तो नींद कैसे लेगा कोई आदमी?
हम्म, हम्म,
नींद कैसे लेगा? कोई ना कोई तो अपने दिमाग में, अपने मन में कोई ख्याल घड़ेगा, घड़ के उसको थोड़ा सा शब्दों के जरिए बोल के तभी तो उसको चैन आएगा ना कि हाँ मेरी बात लोगों में सुनी गई है, इसी तरह की स्थिति बन जाएगी और बन जाएगी तो मैं थोड़ा राजकाज करूँगा, है ना।
हम्म, हम्म।
तो यही तो है, तभी सो पाते हैं, अगर सोएंगे कैसे नहीं तो।
और जेजेपी की स्थिति कैसे देखते हैं, क्योंकि आपके साथ ही रहे साढ़े चार साल तक, उसके बाद राहें अलग-अलग हो गई, लेकिन सत्ता पर काबिज रहे वो आपके साथ। अब की बार उनकी स्थिति कैसे देख रहे हैं? दस विधायक थे पिछली मर्तबा।
देखिए, उनकी स्थिति बहुत कमजोर है, ज़्यादा ही कमजोर है।
हम्म। तो आपको नहीं लग रहा कि वो तीसरी पार्टी के तौर पर भी उभरेंगे? जेजेपी और inld में से अगर एनालिसिस करना हो तो महिपाल ढांडा किसे ऊपर बताते हैं?
ये कोई नहीं,
अच्छा,
सिर्फ भाजपा है रियली, और कोई नहीं।
कितनी सीटें जीत सकती है भाजपा अब की बार?
हमने नब्बे के नब्बे जीतने का अपना जोर लगाया हुआ है।
हम्म।
जनता जनार्दन जितने पे आशीर्वाद देगी उतनी कबूल होगी।
ये तो ये तो पॉलिटिकल बयान हो गया बिल्कुल। नब्बे नब्बे में से नब्बे सीटें कैसे जीत सकते हैं सर?
पॉलिटिकल नहीं, जनता के हाथ में होती है।
हम्म, होती है, लेकिन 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 पिछहत्तर पार का नारा तो आपने पिछली बार दिया था, इस बार तो कोई नारा भी नहीं दिया है।
हाँ, जिता दे। arvind kejriwal को, arvind kejriwal को, arvind kejriwal को सत्तर में से सतासठ दे दी थी।
हम्म।
इसी चौधरी haryana में चौधरी देवीलाल जी को नब्बे में से पचासी दे दी थी। क्या बड़ी बात है।
हम्म, लेकिन आप जो बात कर रहे हैं, आप तो सौ में से सौ देने की बात कर रहे हैं, सौ बटा सौ।
हाँ, तो जनता के हाथ में, हम तो कह ही रहे।
हम्म, हम्म, हम्म,
मैंने क्या कहा? मैंने ये कहा हम नब्बे के नब्बे लड़ रहे हैं, हम नब्बे के नब्बे जीतने के लिए लड़ रहे हैं, जनता जनार्दन के बीच में जाके आशीर्वाद मांग रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। सर एक, हाँ, एक, एक, एक कैंडिडेट तो आपका वैसे ही उसका जो पर्चा है वो रद्द हो चुका है।
जनता जनार्दन ने आशीर्वाद देना है, नब्बे भी देगी, वो भी हमारा ही है, वो भी हमारा ही है,
वो हमारा तो है सर, लेकिन वो लड़ ही नहीं रहा ना चुनाव। 89 सीट्स पर ही आप चुनाव लड़ रहे हैं अब, क्योंकि उनका तो नामांकन ही जो है वो रद्द हो गया। गोपाल कांडा को उन्होंने समर्थन दिया था, गोपाल कांडा ने तो कह दिया कि मैंने तो समर्थन मांगा ही नहीं था।
कोई बात नहीं, कहने दो।